Hello students, welcome back to my channel. पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि रिवीजन कैसे किया जा सकता है, कौन से तीन टेक्निक्स हैं जो आप यूज़ कर सकते हो अच्छे से रिवीजन करने के लिए और अच्छे से सारी चीज़ें याद करने के लिए और एग्ज़ाम में लिखने के लिए। अब सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि हम अपने आप को focus कैसे करें, how to stay focused during these pressure times. So इसके लिए भी कुछ टेक्निक्स हैं जो हम यूज़ कर सकते हैं। तो इन टेक्निक्स के द्वारा हम अपने focus को थोड़ा सा बेटर कर सकते हैं, थोड़ा और इम्प्रूव कर सकते हैं और कोशिश कर सकते हैं कि हम जो भी पढ़ रहे हैं वो बहुत अच्छी तरीके से हमारे दिमाग में, हमारे सिस्टम में रिटेन हो जाए और एग्ज़ाम के टाइम जब हमें उसे एक्चुअल बाहर लाने की ज़रूरत है, जैसा कि पिछले वीडियो में डिस्कस किया था, तो वो चीज़ें पॉसिबल हो सकती हैं। तो सबसे पहली चीज़ जो है वो आप ये आइडेंटिफाई करो कि कौन से सब्जेक्ट्स हैं जो आपको बहुत अच्छे से आते हैं और कौन से सब्जेक्ट्स हैं जिनमें आपको थोड़ी सी हेल्प की और ज़रूरत है या थोड़ी सी और मेहनत की ज़रूरत है। इस तरह से एक लिस्ट आप बना लो। आपके पास गिन के पाँच छः या सात सब्जेक्ट्स होंगे depending upon the boards that you are in, और उसके हिसाब से you will be able to identify कि ओके ये सब्जेक्ट्स हैं जो मुझे बहुत अच्छे से आते हैं, इनमें मुझे बहुत थोड़ी सी मेहनत करनी है, और ये एक्स वाई जेड सब्जेक्ट्स हैं जिनमें मुझे बहुत मेहनत करनी है and I am really not sure about these subjects और maybe certain topics in these subjects all together. ठीक, तो एक बार ये आपने एक्टिविटी कर ली, उसके बाद आप सॉर्टेड हो कि भाई ओके ये वाली चीज़ है जिस पे मुझे पूरा अपना मेहनत डालना है अभी गिने चुने जो बाकी के दिन हैं बोर्ड एग्ज़ाम से पहले। अब इन सब्जेक्ट्स को हम कैसे शुरू करें, कैसे इनके ऊपर हम काम शुरू करें, क्योंकि ऑब्वियसली सब्जेक्ट्स का कंटेंट देखकर ही काफ़ी बच्चे ओवरवेलम हो जाते हैं, टेंशन ले लेते हैं, पैनिक हो जाते हैं। तो सबसे पहली चीज़, अगर आपकी नहीं आने वाले सब्जेक्ट्स की लिस्ट पड़ी है तो उसको देख कर के पैनिक नहीं होना है। हम एक प्रॉपर सेगमेंटेड तरीके से इसे यूज़ कर सकते हैं इस इंफॉर्मेशन को, और इसके बेसिस पर हम अपनी जो आगे की अप्रोच है उसे ले सकते हैं। तो सबसे पहली चीज़ ये जो है आपको करनी है कि भाई आपने जो सब्जेक्ट्स निकाले हैं जो आपको डिफ़िकल्ट लग रहे हैं, उन सब्जेक्ट्स में ऑब्वियसली सारे टॉपिक्स आपको डिफ़िकल्ट नहीं लग रहे होंगे, कुछ टॉपिक्स होंगे जो आपको नहीं आते होंगे। तो उन टॉपिक्स को एक बार एक मेंटल नोट बना लो, या मेंटल नोट अगर डिफ़िकल्ट है because there are too many to remember, एक बोर्ड बना लो जो आप अपने रूम में कहीं पे भी स्टडी टेबल पे रख लो, सो that you know कि ये टॉपिक है इस चैप्टर का, ये टॉपिक है इस चैप्टर का, ये टॉपिक है इस चैप्टर का। आपने एक ऐसी लिस्ट बना ली है and now you have a set of things right in front of you that you are not really sure about. तो उस चीज़ को आपने अब focus देना है। अब उन टॉपिक्स में से हमारे पास इतना टाइम नहीं है अब कि हम सारी चीज़ें थरली रीड कर सके, सारी चीज़ें थरली पढ़ सके। तो अब हमें ये देखना होगा कि इन टॉपिक्स में से मोस्ट फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस कौन से होते हैं। उसके लिए आपको लगेंगे आपके पिछले सालों के कई पेपर्स।
तो अब हमारे पास एक लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट्स है और उन सब्जेक्ट्स में अ लिस्ट ऑफ टॉपिक्स हैं जो हमें नहीं आते हैं। अब उन टॉपिक्स में ऐसे कौन से क्वेश्चंस हैं जो बोर्ड में मोस्ट लाइकली आस्क्ड क्वेश्चंस होते हैं, क्योंकि चांसेस है कि वही क्वेश्चंस ज़्यादातर रिपीट होते हैं। तो ये जो क्वेश्चंस है इनकी एक लिस्ट बना लो। अब इनकी लिस्ट बनाने के बाद आपको क्या करना है, ऑब्वियसली पढ़ना है, इन क्वेश्चंस को आपको पढ़ना है। तो इन क्वेश्चंस को पढ़ने के लिए आप जो भी मटेरियल यूज़ कर रहे हो, जो भी टेक्स्ट बुक यूज़ कर रहे हो, या जो भी आपने नोट्स बना रखे हैं या आपके टीचर्स ने बनवा कर दिए हैं स्कूल में या ट्यूशन्स में या क्लासेस में, उन नोट्स के थ्रू अब आप इन चैप्टर्स को धीरे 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 या इन क्वेश्चंस को धीरे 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 पढ़ना शुरू करें। अब ऑब्वियसली अगर आपकी लिस्ट बहुत लंबी है इन क्वेश्चंस की भी, तो ये अगेन एक पैनिक मोड सेट कर देता है, तो हमें पैनिक नहीं होना है। एक प्रॉपर टाइम टेबल के हिसाब से इन सारे सब्जेक्ट्स को और इन टॉपिक्स को हम over a period of one week अगर हम डिस्ट्रीब्यूट कर दें तो हमारे लिए बहुत आसान हो जाएगा आइडेंटिफाई करने के लिए कि ओके मंडे को मुझे ये ये सब्जेक्ट्स हैं जो पूरे करने हैं और इन सब्जेक्ट्स में ये वाले टॉपिक्स हैं जिनमें मुझे focus देना है। अब ऑब्वियसली हम पूरा दिन नहीं पढ़ सकते बिकॉज वी आर ह्यूमन, हमारा दिमाग थोड़ी देर के बाद थक जाता है, सैचुरेट हो जाता है, इन्फॉर्मेशन हमारे दिमाग में नहीं जाती है। तो इसके लिए भी आप छोटे-छोटे टाइम स्लॉट्स रेडी कर लो कि भाई सुबह में इतनी देर मैंने ये सब्जेक्ट पढ़ना है, ये टॉपिक्स देखने हैं, उसके बाद इतनी देर मुझे ये टॉपिक्स देखने हैं, उसके बाद उतनी देर मुझे ये टॉपिक्स देखने हैं। So scatter out your study sessions throughout the day. एक साथ बैठकर पूरा पढ़ने की कोशिश कतई नहीं करना, क्योंकि आप ऑलरेडी प्रेशर में हो, ऑलरेडी आपके पास कम टाइम है, time is ticking backwards now. तो ये जो चीज़ है हमें करनी होगी। एंड जितनी भी देर आप वो टाइम स्लॉट बना रहे हो अपने लिए, या जो भी आपने टाइम स्लॉट अपने लिए बना रखा है, उस टाइम स्लॉट के हिसाब से उतनी देर आपने कंप्लीट focus के साथ बैठना है। अब focus कैसे करें? तो focus करने के लिए हमें सबसे पहली जो चीज़ करनी है वो हमें हमारे मोबाइल फ़ोन्स, हमारे लैपटॉप्स और टैबलेट्स या आईपैड्स अगर आप यूज़ करते हो तो उन्हें उस रूम से बाहर रखना है जहाँ पे आप स्टडी कर रहे हो, क्योंकि एक छोटी सी नोटिफिकेशन बेल, नोटिफिकेशन की आवाज़ और आपका पूरा कंसंट्रेशन आपकी जो कर रहे हो आप उससे हट करके उस जगह चला जाता है जहाँ पर ये बेल बजी थी, और उस केस में फिर आपका पूरा जो ध्यान है वो डाइवर्ट हो जाता है, डिस्ट्रैक्शन क्रिएट होती है। एंड जो आप उससे पहले कर रहे थे, उस बेल बजने से पहले जो आप कर रहे थे, वो आपका ब्रेन रजिस्टर नहीं करेगा because it got diverted. And ये साइंटिफिकली प्रूव्ड है कि human brain is not capable of doing many things at the same time. उसको एक काम से स्विच ऑफ करके दूसरे में स्विच ऑन करना पड़ता है, तब जाके वो focus हो पाती है या अटेंशन गेन हो पाती है। तो the moment that bell rings, आपकी अटेंशन यहाँ से हटी और आपने अपना जो पढ़ा था वो आउट ऑफ द विंडो, वो सीधा बाहर गया, वो आपके दिमाग में नहीं गया। तो इसीलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब आप पढ़ रहे हो तो आपके जितने भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं ये रूम के बाहर हों, उस रूम में ना हो या स्विच ऑफ मोड पे हो कम्प्लीटली, सो दैट आप किसी भी तरीके से डिस्ट्रैक्ट ना हो, आपकी जो अटेंशन है वो डिस्टर्ब ना हो। Even before you are setting in the tone to start with your studies, आप पढ़ाई लेने के लिए अभी शुरू कर रहे हो या पढ़ाई करने के लिए अभी आप शुरू करने वाले हो, बैठने वाले हो, तो उससे पहले भी आपने अपनी इंस्टाग्राम रील्स या यूट्यूब शॉर्ट्स वाला जो विंडो है वो ओपन नहीं करना है, बिकॉज वो एडिक्टिव है। It is very difficult to resist those reels and those shorts and it will simply kill your precious time. So don't kill your time. ये एग्ज़ाम जो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का है या टेंथ स्टैंडर्ड का है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी लाइफ के, ये टर्निंग पॉइंट्स होते हैं and there is no coming back. अगर आपका टाइम ख़राब हो जाता है, आपके एग्ज़ाम्स अच्छे नहीं जाते, आपके मार्क्स अच्छे नहीं आते, तो there is no coming back to it. It's better to be precautious than being sorry. Okay, तो ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि आप अपने आप को बिल्कुल भी डिस्ट्रैक्ट मोड में नहीं लेके जाओगे, आप बिल्कुल भी इन सारे गैजेट्स को अपने आसपास स्प्रॉल करके नहीं रखोगे। अब बहुत सारे बच्चे ये आर्ग्यू करेंगे हमारे पास तो पीडीएफ फॉर्म में होंगी सारे नोट्स, तो हम क्या करें, गेट दोज प्रिंटेड, सिंपल। आप ये चीज़ अपने पास नहीं रख सकते जब आप रिवीजन कर रहे हो ऐसे क्रिटिकल टाइम पे जब बोर्ड्स हार्डली एक या दो हफ्ते दूर है, ठीक। तो ये चीज़ आपने करनी है। एंड उसके बाद जो भी आपने आपकी लिस्ट बनाई थी टॉपिक्स की हमारे फर्स्ट स्टेप में, उसको आपने टिक करते जाना है जैसे जैसे आपकी एक एक टॉपिक कंप्लीट होती जा रही है। जैसे ही वो एक टिक आएगा ना तो एक मेंटल प्रेशर रिलीव होता आपको महसूस होएगा, आपको फील होएगा कि ओ कुछ अच्छा हो गया, ओ अभी सिर्फ इतना सा ही रह गया। तो वो एक पॉजिटिविटी क्रिएट करेगा आपके लिए, इनफ मोटिवेशन खुद ही क्रिएट करने लग जाएंगे वो ग्रीन टिक्स जब आप उन पॉइंट्स के ऊपर करोगे कि भाई ये मेरा हो गया, अब I am good to go with this, इसके ऊपर आई एम कॉन्फिडेंट, अगर ये एग्जाम में आ जाए या इसमें से कुछ भी एग्जाम में आ जाए, I am good to go with it. And उसके बाद once you are done with ticking all those things from the list that you made, जितनी बड़ी या जितनी छोटी आपकी लिस्ट है, उसके बाद कोशिश करो कि उस टॉपिक से रिलेटेड जो भी past papers में क्वेश्चंस हैं उनको आप एक बार प्रैक्टिस करो। Obviously this is not suppose to be a timed activity because you are practicing now, but आप उसको एक बार लिखने की कोशिश करो कि आपने जो याद किया था या आपने जो स्टडी किया था वो आपको याद है भी या नहीं, रिकॉल हो पा रहा है या नहीं। और अगर रिकॉल नहीं हो पा रहा, then you have to follow the three techniques that I discussed in my previous video that will help you to recall effectively when the need is there. Yes, मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि आप बिल्कुल भी टीवी मत देखो, आप बिल्कुल भी खेलो नहीं, बिकॉज एक हेल्दी माइंड और एक हेल्दी बॉडी दोनों ही चाहिए।
जब आपको पढ़ना है और जब आपको अच्छे मार्क्स लाने हैं, अपना आपको अपने exams एकदम अच्छे से क्रैक करने हैं, तो yes you need those things, but definitely not when you are keeping that time slot for your studies. वो चीज़ आपने कभी भी नहीं करनी है। उसके पीछे टाइम के बाद या उस टाइम से थोड़ा पहले आप अगर टीवी देखना चाहते हो या मे बी मोबाइल गेम्स खेलना चाहते हो, उस टाइम पे यूट्यूब शॉर्ट्स अगर आपको देखनी है या रील्स देखनी है, you are most welcome to do that, but not during the time when you have dedicated for your studies. अब कई सारे बच्चों का टाइम जो है स्टडी का वो भी वेरी करता है। कुछ सुबह पढ़ने में इंटरेस्ट रखते हैं, कुछ शाम को पढ़ने में इंटरेस्ट रखते हैं, कुछ मेरे जैसे होते हैं जिन्हें रात को ही पढ़ना अच्छा लगता है। तो अगर आपका कुछ ऐसा सिस्टम है तो आप अपना जो स्केड्यूल है उस सिस्टम के हिसाब से ही बनाएं। अगर आप उस सिस्टम से डिविएट करोगे तो अगेन आपके ब्रेन के लिए ये बहुत टीडियस एक्टिविटी हो जाएगी, एक अलग टाइम फ्रेम में एक स्ट्रीनियस एक्टिविटी करना। तो ये इंपॉर्टेंट होगा कि whatever time you are comfortable with, whether it is early morning hours or maybe afternoon hours or evening hours or late night hours, whatever you are comfortable with, sit with that. As far as the late night is concerned, आपके पेपर्स सुबह ग्यारह बजे के आसपास के होंगे, तो late night is not really advisable during the exams because रात की नींद बहुत इंपॉर्टेंट होती है for your brain to function well the next day when you are supposed to give your exams. तो कोशिश कीजिए अगर आप लेट भी पढ़ रहे हो तो ज़्यादा से ज़्यादा बारह बजे, साढ़े बारह बजे, लेट से late one A M should be it. इससे ज़्यादा लेट आप मत रखना अपनी आपको जगह हुआ, क्योंकि फिर मॉर्निंग में आपका ब्रेन जो है थोड़ा लेथार्जिक होगा, स्लो होगा प्रोसेस करने में। एंड एग्ज़ाम से एक दिन पहले तो बिल्कुल भी एक बजे तक नहीं जागना। बहुत बच्चे ये करते हैं कि भाई हम लेट जागेंगे और रा, रात तक पढ़ेंगे, सुबह चार बजे तक पढ़ेंगे, तो वो सब बिल्कुल भी नहीं करना है। जो भी आपको टैक्सिंग एक्टिविटीज़ करनी है वो अब कर लो, सो that exam के टाइम पे ये जो आप एक्स्ट्रा टैक्सिंग अपने दिमाग को देते हो, आप एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ अपने दिमाग को देते हो, एक्स्ट्रा एफर्ट जो आप अपने दिमाग को लगाने के लिए करते हो, try avoiding that because that is not going to help you in any ways whatsoever. And finally, once you are done with all the ticking, try writing a lot of past papers because those papers are the ones that will help you a lot to identify कि आप भाई अपना जो बोर्ड का जो सेट पैटर्न है क्वेश्चंस का, are you comfortable with that pattern, are you aware कि भाई पेपर कैसा दिखता है, किस तरह के क्वेश्चंस हैं, क्या वेटेजेस हैं उन क्वेश्चंस के, which questions are more comfortable writing first and which questions I should leave for Towards the end of the paper when I know that I am in a full fast mode, मेरा brain full fast processing mode में, और उस टाइम पे मैं वो क्वेश्चंस लिखूँगा या लिखूँगी। विदाउट कंप्लीट प्रैक्टिस आपके हैंड मूवमेंट्स, आपके कॉग्निटिव स्किल्स, आपके मोटार स्किल्स, मोटार स्किल्स मतलब आपका लिखने का जो एक्टिविटी है वो, ठीक है, तो ये दोनों चीज़ें सिंक्रोनाइज्ड होनी चाहिए और वो सिंक्रोनाइजेशन के लिए इसे प्रैक्टिस देना मैंडेटरी होता है। और वो प्रैक्टिस तभी हो गई जब आप एक टाइम्ड एफर्ट दोगे अपने past papers लिखने के लिए। And get those past papers assessed through just you writing the papers will do no good to you, because आपको नहीं पता होगा कि आपने उसमें कहाँ एरर्स किए, क्या किया है, किधर आप इम्प्रूव कर सकते हो। So if you have contacts with teachers, get those papers assessed and please ask them to tell you where you went wrong and what could be done better in those questions where some scope was there for improvement. Try and do these things and I'm sure आपके exams बहुत अच्छे से जाएंगे। बिल्कुल आपको प्रेशर फील नहीं होगा, आप पैनिक मोड में नहीं जाओगे एंड एक प्रॉपर स्ट्रेटजी की तरह आप एक प्रॉपर सिस्टमेटिक वे में आप अपनी सारी जो स्टडीज़ हैं, जो डिफ़िकल्ट सब्जेक्ट्स हैं, उनके साथ आप डील कर पाओगे। आई होप आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। आप इसमें से कौन सा मेथड यूज़ करने वाले हो ये मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। I see you in my next video. Bye now, take care.